Hello welcome to my friends and my dear student. आज हम क्लास इलेवेंथ की कक्षा ग्यारह की भौतिकी यानी फिजिक्स का पहला पार्ट का न्यूमेरिकल लेकर आए हैं। प्रश्नों को एक क्रम से हल करते जाएँगे और जो भी न्यूमेरिकल इसमें से मिलेंगे उसको हम बताते जाएँगे। पाठ एक आपका मात्रक और मापन है, तो पाठ एक मात्रक और मापन को हम यहाँ पर स्टार्ट करने चल रहे हैं। और पहला प्रश्न जो आपके सामने होगा वो आपका रिक्त स्थान को भरिए। आपके बुक में से एनसीईआरटी की बुक अगर आपके पास है तो उसमें से चेक कर सकते हैं। कैसे इनको हम हल करेंगे सामने आपके यहाँ पर लगाएँगे। इसको हम बोर्ड पर ना बताकर कॉपी पेपर बता रहे हैं। आपको अगर अच्छा लगे तो इसको भी आप सपोर्ट करिएगा और अगर अच्छा ना लगे तो डिसलाइक करिएगा, लेकिन आप वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। आप लोग सपोर्ट में नहीं करते, प्लीज़ वीडियो को कुछ ना कुछ ज़रूर रिस्पॉन्स दीजिए। और हमारी पूरी प्लेलिस्ट देखिए, चार पाँच सौ वीडियोज हैं जिस पे आपको देख करके अच्छे से कमेंट करना है। एक बार पूरा वीडियो ज़रूर चेक करने की कोशिश करिए। तो यहाँ पर पहला प्रश्न आपके सामने, यहाँ पर हम प्रश्नों को दिखा देंगे। प्रश्न आपका यहाँ पर स्क्रीनशॉट लगा देंगे। और यहाँ पर पहला प्रश्न आपके सामने है कि किसी एक सेमी भुजा वाले घन का आयतन मीटर क्यूब के बराबर होगा। मतलब कि यही पूछा जा रहा है कि एक सेमी का आपका क्या है, घन, क्या है, घन है, और घन का आयतन जो होगा वो आपका निकालना है आपका मीटर क्यूब में। किसमें, मीटर क्यूब में, मतलब घन में निकालना है। तो बात एक ही हुई, आपको पता होगा कि घन का आयतन क्या होता है। तो घन का आयतन जो होता है वो आपका होता है घन का आयतन भुजा का क्यूब। क्या होता है, भुजा का क्यूब, भुजा का क्यूब होता है घन का आयतन, ठीक है। तो घन का आयतन भुजा का क्यूब होता है। तो हमें भुजा की क्या मिल रही है, तो देखेंगे इसकी भुजा हमारी एक सेमी है, मतलब एक सेमी का क्यूब, ठीक है, वन सी एम का क्यूब। तो वन सी एम का क्यूब हम करेंगे तो हमें क्या मिलेगा। अब आप सोचिए कि वन सी एम है, एक सी एम में आपको पता होना चाहिए कि एक सी एम में वन सी एम होता है वन अपान हंड्रेड यम के बराबर। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि वन एम बराबर मतलब एक मीटर में आपका सौ सेंटीमीटर होता है। यूनिट का चेंज वीडियो आप जरूर देख लीजिए, हमारे चैनल पर है यूनिट कैसे चेंज होता है, छोटी से बड़ी, बड़ी से छोटी इकाई में। अगर आपको न समझ में आए यूनिट चेंज करना तो हमें कमेंट जरूर करना कि हमें सर यूनिट को चेंज करना, इकाई को परिवर्तन करना हमें नहीं आता है, तो हम उसका वीडियो फिर से बना देंगे। वैसे भी हमारे पास दो दो तीन तीन वीडियो चैनल पर है, डिस्क्रिप्शन चेक करिए, बहुत ही विज्ञान और न्यूमेरिकल की वीडियो जरूर चेक करना, उसमें आपको ये वीडियो मिल जाएगी। एक मीटर में सौ सेंटीमीटर है तो आप यहाँ पर एक सेंटीमीटर छोड़ेंगे तो सौ यहाँ ऊपर है तो यहाँ नीचे आएगा, तो इस तरीके से हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे वन अपान हंड्रेड मीटर क्यूब, ठीक है। ये हमारा परिवर्तन है, वन सेमी में हमने इसको चेंज कर दिया, मीटर में चेंज करना है तो यहाँ पर मीटर में हो गया है, ये मीटर में हो गया। अब इसको भाग कैसे करेंगे, वन में ये भाग करना है, वन में इसको हम डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, ये टेन है ना, देखिए टेन है तो वन यहाँ पर रहने दीजिए, टेन की पावर टू। वैसे भी आपको पता होगा कि दस सौ का मतलब होता है दस गुणा दस, ठीक, और दस गुणा दस का मतलब होता है दस एक बार दो बार, तो दो बार दस की पावर टू। दूसरे शब्दों में जितने जीरो हो उतने पावर चढ़ा दीजिए तो आपका वही हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं वन और ये आपका नीचे टेन की पावर टू, टेन की पावर टू, टेन की पावर टू है, ठीक है, और ये मीटर है और इसका होल क्यूब है। तो इसको हम लिख सकते हैं वन और ये नीचे प्लस में है, पावर जो टू है स्क्वायर, यानी टेन का स्क्वायर जो है ये नीचे प्लस में है तो ऊपर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, यानी टेन का माइनस टू और का क्यूब। ये एक न लिख करके आप चाहे तो यही लिख सकते हैं, यानी टेन की माइनस पावर टू का होल क्यूब। सीधे शब्दों में हम कह सकते हैं कि इसको आप ये बना सकते हैं, इसको आप ये बना करके तभी इसको ये बनाइए, चाहे जहाँ से आप इसको यहाँ आइए, यहाँ से डायरेक्ट यहाँ आइए, या इसको यहाँ बना लीजिए। अब जैसे भी समझ, इसको हम डिटेल में समझाने के लिए इतना लिखा और कोई ज़रूरत नहीं है लिखने की, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि हम क्या कहना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद हम इस घातों का गुणा करेंगे तो अंदर जो घात की घात होती है तो उसका गुणा हो जाता है, घात घात का क्या होता है, गुणा होता है। तो दो तिहा छः, दस की पावर माइनस सिक्स, दस की पावर माइनस सिक्स, और मीटर मीटर भी कितनी बार है, तीन बार है, यहाँ पर मीटर है, एक मीटर की पावर मतलब इसको दो की तीन बार करेंगे, दो तिहा मतलब दो तिहा छः होगा घात का घात का, लेकिन एम का तीन बार करेंगे तो एम क्यूब ही होगा। तो ये आपका आंसर आ गया मीटर क्यूब में। इस तरीके से रिक्त स्थानों की पूर्ति करने के रूप में हम उसको भर सकते हैं कि कितना क्यूब है, मतलब ये होगा भरा जाएगा, ये तो लिखा गया है आपका वहाँ प्रश्न में। चलिए हम दूसरे प्रश्न को दिखाते हैं। इसमें ये आपका ए नंबर प्रश्न था, इसमें का बी नंबर, वीडियो बड़ा ना हो इसलिए हम शॉर्ट वीडियो ही बनाए, जो प्रश्न बच जाएंगे अगली नेक्स्ट वीडियो में होगा, पर आपको कमेंट जरूर करना पड़ेगा हम अगला वीडियो बनाएं या ना बनाएं। सिलेंडर का पृष्ठ क्षेत्रफल जो है उसमें दिया गया है कि मतलब किसके बराबर होगा, और दो सेमी त्रिज्या का व दस सेमी ऊंचाई वाली, मतलब सिलेंडर जो है आपका दो सेमी उसकी त्रिज्या दी गई है, उसमें त्रिज्या आपको मिल रही है और ऊंचाई यानी कि आपका त्रिज्या मिल रहा है दो सी एम, ऊंचाई ऊंचाई आपका मिल रहा है दस सी एम, और आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। क्या पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है? पृष्ठीय क्षेत्रफल वो भी निकालना है एम एम स्क्वायर में, एम एम मिलीमीटर स्क्वायर में, ठीक है। मिलीमीटर से सेंटीमीटर, सेंटीमीटर से metre, metre kilometre, decametre, hectometre, इसकी हम यूनिट डिजिट चेंज करने के लिए डाल चुके हैं, उसको देख लेना चैनल पर जाकर, प्लीज़ ज़रूर देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा क्या चेंजिंग होती है।
तो यहाँ पर हम इसको हम चेंज करने चलते हैं। तो हमें पता है कि सिलेंडर का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल जो होता है, पूरे वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल वो होता है क्या, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है, मतलब सिलेंडर का पृष्ठीय क्षेत्रफल, सिलेंडर का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो आपका वक्र पृष्ठ, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल और प्लस में आपका होगा, प्लस में होगा दोनों वृत्तों के सिरों का क्षेत्रफल, दोनों वृत्तों का सिरों का क्षेत्रफल। सिलेंडर मतलब बेलन आकार होगा, बेलन का आपका सूत्र अगर संपूर्ण पृष्ठ का बेलन का सूत्र याद हो तो वही होता है। तो वही फार्मूले को हम रखेंगे जिसमें कि आपका होता है वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच होता है, और बेलन की जो ये किनारे पर परिधि होती है वो पाई आर स्क्वायर होता है। तो दो दो वृत्त होते हैं तो टू पाई आर स्क्वायर होगा, ये फार्मूला होगा। और इस पर हम पूरा रख देंगे जब सभी चीज़ों को, तो हमारा फार्मूला क्या बनेगा, टू पाई इसमें से कॉमन ले लेंगे तो बचेगा टू पाई आर कॉमन ले लेंगे तो बचेगा एच प्लस आर, ये बचेगा। और इसी फार्मूले पर रखेंगे तो दो का दो रहेगा, पाई का मान तीन पॉइंट, ये आपका पाई का मान होता है तीन दशमलव वन फोर यानी बाईस बटा सात ये मान होता है, और गुणा आर का मान है आपका टू सी एम में है, और प्लस यहाँ पर एच प्लस आर है, एच का मान दिया गया है टेन सी एम और प्लस टू का मान इतना सी एम में है दोनों। यहाँ पर हम इसको हम पूरा गुणा कर लेंगे पूरा पूरा, तो दो से दो दूना चार सी एम और ये बच रहा है, और यहाँ पर भी गुणा में है दस और दो बारह ये हो गया, ठीक है, मतलब कि तीन दशमलव एक चार ये, उसके बाद गुणा बारह ये सी एम में सभी हैं, सी एम स्क्वायर हो गया, यहाँ का सी एम यहाँ का सी एम सब मिला करके सी एम स्क्वायर हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पर इसको हम गुणा कर लेंगे तो आपको पता है कि गुणा करने पर क्या आएगा, बारह चौक अड़तालीस, और इसमें गुणा कर लेंगे, टोटल गुणा करने पर हमारा हो जाएगा कितना, one point four one five zero seven two, और गुणा टेन की पावर में हम इसको एम एम में बदलेंगे, किसमें, एम एम में बदलेंगे। अब यहाँ पर हमें ध्यान देने वाली बात ये है, ये इतना लिख दिए वीडियो को दिखाई नहीं दिया, तो यहाँ पर हमने इसको जो दिखा देखिए टू पाई आर मतलब एच प्लस आर सारे मान को रख दिए, तब इसको हम गुणा कर लीजिए, इसका इसका इसमें या दो दूना चार यहाँ पर किए, इसको यहाँ पर रख दिए, दस दो बारह ये हो गया, सी एम सी एम का गुणा किया सी एम स्क्वायर हो गया है, और इसके बाद सभी का गुणा करने पर आपका इतना हो गया है।
तो गुणा कर लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा क्या चीज़ें हो रही हैं, पूरा पूरा डिटेल आपके समझ में आ जाएगा, ठीक। और यहाँ पर अब इसको हम बदलेंगे, पहले तो यहाँ पर देख रहे हैं सी एम स्क्वायर है और सी एम में हम स्क्वायर में इसको बदलेंगे जब, तो आपको पता होना चाहिए कि वन सी एम बराबर होता है ten M M, ten M M ये होता है, वन सी एम बराबर टेन एम एम होता है। तो इसको हम एक सी एम में अगर इतना एम एम होता है तो यहाँ पर तो दो सी एम है, ठीक, यहाँ पर दो सी एम है, तो हम इसमें जो गुणा करेंगे आपका डेढ़ सौ बहत्तर में गुणा सौ करेंगे और यहाँ पर एम एम स्क्वायर हो जाएगा। और जब गुणा कर लेंगे तो हमारा मान हो जाएगा, गुणा कर लेंगे तो हमारा मान हो जाएगा वन पॉइंट फाइव गुणा टेन की पावर फोर, क्योंकि यहाँ पर ये सौ का एम एम का स्क्वायर ये और दो इसमें का मिला करके कुल मिला करके चार पावर हो जाएगा। यहाँ का दो दूना चार, दो बार है इसका कुल मिलाकर ये आपका आंसर वहाँ पर भरा जाएगा। अब है अगला सी बराबर है सी, सी का मान देखते हैं। सी वाली सवाल में दिया गया है कि कोई गाड़ी अठारह के एम के एम ई एम प्रति घंटे की चाल से चल रही है तो यह एक सेकंड में कितने मतलब एम चलती होगी। तो इसके अनुसार से लगाएँ तो गाड़ी की चाल निकालेंगे, गाड़ी की चाल बराबर दिया गया अठारह के एम प्रति घंटा, अठारह के एम प्रति आवर्स, ठीक, एटीन के एम प्रति आवर्स। तो इसको हम चेंज करेंगे, एटीन का एटीन गुणा फाइव अपान एटीन मीटर पर सेकंड में बदलेंगे, के एम को मीटर पर सेकंड में पाँच बटा अट्ठारह से गुणा करेंगे और अगर मीटर से किलोमीटर में बदलना हो तो अठारह बटे पाँच से गुणा करेंगे। ये आपका चेंज करने के लिए, या आप एक हज़ार बटा साठ छत्तीस सौ ये भी कर सकते हैं इस तरीके से भी, जैसे भी आपको समझ में आए। तो हमने बदला किलोमीटर से मीटर प्रति सेकंड में, बदलने पर हमें मिल रहा है अठारह से अठारह कट गया तो पाँच मीटर प्रति सेकंड हो गया, ठीक, पाँच मीटर पर second minus one, minus one इसलिए हो गया कि आपका अगर नीचे रहता है, अगर इसको हम ऊपर लाते हैं तो वन माइनस में लिखा जाता है लेकिन प्लस में लिखा नहीं जाता है। तो यहाँ पर ये चीज़ हो गई है। और अब इसके बाद हम आगे हल करते हैं तो आपका है कि वन सेकंड में, आपका वन सेकंड में जो दूरी तय, वन सेकंड में तय दूरी कितनी दूरी की गई तय की गई है, दूरी के लिए होता है सूत्र क्या? चाल गुणा समय, चाल गुणा समय बराबर होता है। तो चाल आपका है five metre per second minus one और गुणा वन सेकेंड मिला करके फाइव मीटर मीटर आ गया। ये आपका आंसर हो जाएगा इसमें का। इसके पिछले का आंसर ये था और उसके पिछले का आंसर यहाँ था। सी आ गया आपका, डी बच रहा है, डी और लगा देते हैं तो रिक्त स्थानों की पूर्ति आपका पूरा हो जाएगा। डी है शीशे का अपेक्षित घनत्व 11.3 है और इसका घनत्व जी में सी एम क्यूब में निकालना है या के एम के जी एम क्यूब में निकालना है। <coughs> तो शीशे का घनत्व निकालेंगे। शीशे का घनत्व का सूत्र क्या होता है? शीशे का घनत्व का सूत्र होता है शीशे का अपेक्षित घनत्व, शीशे का अपेक्षित घनत्व गुणा जल का घनत्व, गुणा जल का घनत्व, ठीक। तो शीशे का अपेक्षित घनत्व गुणा जल का घनत्व, ये फार्मूला है, इस पे हम रखते हैं। तो अपेक्षित घनत्व तो वहाँ पर सारी चीज़ें देंगे। अपेक्षित घनत्व तो इलेवन पॉइंट थ्री गुणा one gram C M minus cube और इसको गुणा कर लेंगे तो ग्यारह इक्यानवे ग्यारह A C M minus cube ये हो गया। क्योंकि जल का घनत्व आपका जो जल का घनत्व होता है इसीलिए मैंने ये रखा, जल का घनत्व होता है, जल का घनत्व one G M C M minus cube या फिर आप इसको मान भी सकते हैं दस के जी एम माइनस क्यूब। और या शीशे का भी होता है, शीशे का घनत्व जो होता है इलेवन पॉइंट थ्री गुणा दस की घात माइन तीन केवल के जी एम माइनस थ्री। ये रिक्त स्थानों की पूर्ति का सवाल था। दूसरी सवाल आपका जो आपके सामने होगी, इसके बाद आपका इसको बदलना चाहें तो हम बदल सकते हैं। वन पॉइंट वन थ्री गुणा टेन की power four K G M minus three, ये मतलब प्रश्न दो भी है, रिक्त स्थानों के मात्रा में उचित परिवर्तन भरिए। जो परिवर्तन हो रहा है उसको परिवर्तन भरना है। ये अगले वीडियो में होगा, नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा। पूरा ये हमने रिक्त स्थानों की पूर्ति को समझाने की कोशिश की किसमें क्या परिवर्तन, अगर यूनिट परिवर्तन ना हो तो यूनिट परिवर्तन को आप जरूर हल करिएगा। हमारी वीडियो जाके देख लीजिए, यूनिट परिवर्तन एकदम अच्छे तरीके से बताए हैं। इसमें थोड़ा स्लो बोल रहे हैं, थोड़ा तबीयत के कारण से बोल रहे हैं, फिर भी उसमें अच्छे बता से बोले हैं, बोर्ड पर बताए हुए यूनिट चेंज करना, तो यहाँ पर भी आपको समझ में आ जाएगा हर एक चीज़ें।
ठीक है, तो यही था वीडियो। अगली नेक्स्ट वीडियो आएगी जो आपका चैप्टर वाइज सेलुलर क्वेश्चन होगा, जो दूसरा प्रश्न होगा रिक्त स्थान का जो उचित परिवर्तन भरना है वो होगा, तो उसको भी देखते रहिएगा। नेक्स्ट वीडियो आप इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल लिंक पर होगा, टेलीग्राम चैनल के नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर इसका पीडीएफ हम दे देंगे। कमेंट करना अच्छा लगता है बुरा लगता है सारी चीज़ें कमेंट करना। बाकी और भी प्ले लिस्ट में वीडियोज हैं उसको भी देख लीजिएगा। कोई भी प्रॉब्लम हो तो हमें ज़रूर सचेत करिएगा किसी भी प्रकार की समस्या के लिए। ओके, चलिए फिर मिलेंगे हमारे channel TECHNO plus STUDY channel पर। नमस्कार एंड जय हिंद।